Hello friends, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube Channel में। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे Jcert Class 6 का मैथ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम लोग चैप्टर 4 को शुरू करने वाले हैं, संख्याओं के साथ खेलना। ठीक है ना, चौथा चैप्टर का नाम है संख्याओं के साथ खेलना। तो इसमें सबसे पहले आता है आपका गुणनखंड, Factors. तो इसके बारे में सबसे पहले जान लेते हैं कि गुणनखंड क्या है, गुणनखंड कैसे निकाला जाता है, फैक्टर क्या है, ठीक है ना। तो देखिए फ्रेंड्स, वे सभी संख्याएं जो एक दिए हुए संख्या को पूर्णतः विभाजित करते हैं उस संख्या का गुणनखंड कहलाते हैं। तो देखिए, अगर ये समझ में आपको आया तो ठीक है, और नहीं समझ में आया तो वो भी ठीक है। देखिए यहाँ पर मैं आपको दूसरे शब्द में आपको समझाने का प्रयास करता हूँ। देखिए, जिस जिस पहाड़ा में वह संख्या आता हो बस वही संख्याएं क्या कहलाएगा, वो दिया गया संख्या का गुणनखंड कहलाएगा। चलिए इसको उदाहरण से समझते हैं। यहाँ पर मैंने लिखा है 11 के गुणनखंड। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको करना क्या है, ये 11 जो है ना, ये 11 संख्या किस किस पहाड़ा में आता है, तो जिस जिस पहाड़ा में वह आता है, ये 11 जिस जिस पहाड़ा में आता है वही इस 11 का क्या कहलाएगा, गुणनखंड कहलाएगा। पहले हम लोग यहाँ पर लिख देंगे 1, क्योंकि 1 का पहाड़ा में 11 आता है, ठीक है ना। उसके बाद देखिए यहाँ पर कौन सा पहाड़ा में 11 आता है, तो 2 का पहाड़ा में नहीं आता है, 3 का पहाड़ा में 4 5 6 7 8 9 10, इस सब कोई पहाड़ा में 11 आपका नहीं आता है। तो लास्ट आपका क्या है, 11। तो मतलब खुद का पहाड़ा में, स्वयं का पहाड़ा में ये आता है। तो देखिए इस तरीके से जो है ना, 11 के गुणनखंड क्या हो गया, 1 और 11, ठीक है ना। 1 और खुद का पहाड़ा में कौन आता है, तो 11 आता है। तो ये 11 का गुणनखंड हो गया 1 और 11। आगे देखिए 13 के गुणनखंड, सबसे पहले हम लोग लिखेंगे 1, सब में सबसे पहले आपको 1 ही लिखना है। उसके बाद देखिए 2 नहीं आएगा, 3 नहीं आएगा, इधर कोई पहाड़ा में आपका नहीं आएगा, सीधे सीधे आपका ये 13 है ना, इस 13 के पहाड़ा में आपका 13 आएगा। 1 का पहाड़ा में 13, 13 का पहाड़ा में 13। तो इस प्रकार क्या हुआ, 1 और 13 आपका गुणनखंड हो गया 13 का, 13 का गुणनखंड 1 और 13 हो गया, ठीक है ना। ये 2 गुणनखंड है इसका, इसका भी 2 गुणनखंड है। 15 का देख लीजिए, सबसे पहले 1 लिखेंगे, फिर देखिए ये 3 का पहाड़ा में भी 15 आता है, और क्या 5 का पहाड़ा में भी 15 आता है। उसके बाद देखिए 6 7 8 9 10 11 12, ये सब कोई पहाड़ा में नहीं आता है। सीधा सीधा आपका किस में आएगा, तो 15 का पहाड़ा में 15 आ जाता है। मतलब शुरू में आपको 1 लिखना है और लास्ट में आपको इसी को लिख देना है, जिस संख्या को निकाल रहे हैं ना उसी संख्या को लिख देना है, क्योंकि स्वयं का गुणनखंड सब संख्या का होता है। आगे देखिए 20, यहाँ 20 के गुणनखंड क्या होगा, तो 1 तो लिखना ही है आपको, ठीक है ना। 1 के बाद क्या हो जाएगा, 2 का पहाड़ा में आपका आता है, उसके बाद 3 का पहाड़ा में नहीं आता है, 4 का पहाड़ा में आता है 20, 5 का पहाड़ा में आता है, उसके बाद 6 7 8 9 10, उसके बाद 10 का पहाड़ा में आता है। 10 के बाद क्या हो जाएगा आपका, तो सीधा सीधा आपका एक के बारे में 20 हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है ना।
तो देखिए इस तरीके से यहाँ पर 20 का कितना गुणनखंड हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः, इससे ज़्यादा गुणनखंड नहीं होगा 20 का। 15 का एक दो तीन चार, चार गुणनखंड होगा 15 का, इससे ज़्यादा नहीं होगा। 36 का गुणनखंड अगर निकालें तो क्या होगा देख लीजिए, यहाँ पर एक लिखेंगे सबसे पहले, उसके बाद लिखेंगे देखिए दो लिखेंगे, दो का पड़ा में भी छत्तीस आता है। उसके बाद देखिए तीन का पड़ा में नहीं आएगा, चार का पड़ा में आएगा, चार नम छत्तीस, पाँच का पड़ा में नहीं आएगा, छः का पड़ा में आएगा, सात का पड़ा में नहीं आएगा, आठ का पड़ा में नहीं आएगा, नौ का पड़ा में फिर आपका आ जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद देखिए दस में नहीं आएगा, ग्यारह में नहीं आएगा, बारह, बारह में आपका आ जाएगा, तो बारह हो जाएगा इस तरीके से। तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, हाँ अठारह में फिर आएगा, ठीक है ना, अठारह का पड़ा में आएगा। उसके बाद एक के बार में ये छत्तीस का पड़ा में छत्तीस आएगा, मतलब खुद का पाड़ा में, स्वयं का पाड़ा में। शुरू में तो एक लिखना ही है और अंतिम में जिस संख्या का गुणनखंड निकाल रहे हैं उस संख्या को लिख देना है। तो इस तरीके से देखिए छत्तीस का कितना गुणनखंड हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ तो गुणनखंड हो गया छत्तीस का, इससे ज़्यादा नहीं होगा और ना कम होगा। पचपन का अगर गुणनखंड निकालें तो क्या होगा, देखिए एक का पाड़ा में आएगा पचपन, ठीक है ना, उसके बाद पाँच का पाड़ा में आएगा पचपन, फिर ग्यारह का पाड़ा में आएगा पचपन, और क्या आ जाएगा तो लास्ट में आपका पचपन लिख देना है, पचपन का पाड़ा में पचपन आता है खुद का पाड़ा में, ठीक है ना। तो इस तरीके से देखिए गुणनखंड निकाला जाता है, ठीक है ना। तो आप इसको देख लीजिए, नोट कर लीजिए। फिर हम लोग आगे अब बढ़ेंगे। यहाँ पर कुछ मैंने पॉइंट्स लिखा है, इस पॉइंट्स को आप याद कर लीजिए। देखिए एक प्रत्येक संख्या का गुणनखंड है, जैसे मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल में आपको समझाया कि एक जो है ना, जितना भी संख्या का गुणनखंड निकालिएगा ना, एक ये होगा ही, एक सभी संख्या का गुणनखंड में मौजूद रहेगा, ठीक है ना। इसीलिए क्या हो जाएगा कि एक प्रत्येक संख्या का गुणनखंड है, ठीक है ना। आगे देखिए दूसरा पॉइंट में मैंने लिखा है प्रत्येक संख्या स्वयं का गुणनखंड होता है। तो यहाँ पर देखिए एग्जाम्पल से समझते हैं, प्रत्येक संख्या का गुणनखंड स्वयं होता है। देखिए ये ग्यारह है ना, देखिए यहाँ पर ग्यारह आ गया, तेरह देखिए है ना तो तेरह आ गया, पंद्रह का गुणनखंड निकालें तो पंद्रह आया, बीस का निकालें तो बीस आया लास्ट में, छत्तीस का निकालें तो छत्तीस आया, पचपन का निकालें तो पचपन। मतलब किसी भी संख्या का अगर आप गुणनखंड निकालेंगे ना तो लास्ट में आपका क्या होगा, वही संख्या खुद का संख्या हो जाएगा, मीन्स खुद का स्वयं का गुणनखंड होता है। बस यही पॉइंट मैंने दूसरा नंबर में लिखा है। अगला पॉइंट मैंने लिखा है किसी संख्या का गुणनखंड हमेशा प्राकृत संख्या होता है। तो देखिए यहाँ पर किसी भी संख्या का अगर हम लोग गुणनखंड निकालते हैं तो क्या होता है, प्राकृत संख्या होता है, मतलब यहाँ पर गिनती की संख्या। देखिए एक दो, दो के बाद देखिए चार छः नौ बारह, इस तरीके से आगे ये प्राकृत संख्या होता है, ठीक है ना। अगला पॉइंट है यहाँ पर चार नंबर, किसी संख्या का गुणनखंड हमेशा उस संख्या से कम या बराबर होता है। किसी भी संख्या का गुणनखंड क्या होता है तो उस संख्या से छोटा होता है, मतलब कम होता है या फिर बराबर होता है। देखिए यहाँ पर 20 का हम लोग निकाले हैं गुणनखंड तो 20 के बराबर आया, अधिक से अधिक 20 तक आया, 20 से बड़ा संख्या यहाँ पर नहीं आया है, मतलब अधिक होने का कोई चांस ही नहीं है, ठीक है ना।
और देखिए कम तो आया है, दस आया है, पाँच आया है, इस तरीके से सब में कम आया है और बराबर आया है। छत्तीस का छत्तीस तक ही आएगा, मतलब अधिकतम आपका बराबर तक ही जाएगा जिस संख्या का गुणनखंड निकालिएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर बस मैंने उसी बात को चार नंबर में लिख दिया है, ठीक है ना। अगला पॉइंट देखेंगे पाँच नंबर, इसमें कहता है किसी संख्या के गुणनखंडों की संख्या सीमित होती है। तो यहाँ पर देखिए एग्जाम्पल से समझते हैं, किसी भी संख्या का गुणनखंड जो होता है ना सीमित होता है, मतलब एक जगह फिक्स हो जाता है, उससे अधिक नहीं होता है। जैसे पंद्रह का गुणनखंड निकाले तो कितना गुणनखंड आया, एक दो तीन चार, चार एट हुआ, इससे अधिक नहीं होगा, है ना। तेरह का गुणनखंड निकालेंगे तो क्या होगा, दो टो गुणनखंड इसका आएगा, इससे अधिक कभी नहीं होगा। ग्यारह का देखिए एक और ग्यारह आया, इससे अधिक कभी नहीं होगा, तो सीमित में होगा। तो इस तरीके से किसी भी संख्या का जो गुणनखंड होगा ना वो क्या होगा, तो सीमित होगा, ठीक है ना। आगे देखिए यहाँ पर मैंने नोट लिखा है एक, गुणनखंड को अपवर्तक भी कहा जाता है। तो ध्यान रखिएगा गुणनखंड को जो है अपवर्तक भी कहा जाता है। तो आप इसको नोट कर लीजिए, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। चलिए अब आगे देखते हैं गुणज, इंग्लिश में इसको Multiple कहते हैं। देखिए क्या चीज़ है गुणज। किसी संख्या में किसी दी गई संख्या से पूरा पूरा भाग लग जाए तो पहली संख्या दी हुई संख्या का गुणज कहलाती है। तो चलिए इसको उदाहरण से समझते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने उदाहरण लिया है दो के गुणज। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स क्या करना है, कभी भी कहे कि दो का गुणज क्या होगा तो दो का पहाड़ा बस आपको पढ़ देना है, हो जाएगा आपका दो का गुणज। देखिए दो, दो दूनी चार, दो तिया छः, दो चौक आठ, दो पंचे दस, इस तरीके से आपको लिखते जाना है। दो छक बारह, और भी बहुत सारा संख्या होगा, ठीक है ना। आगे बढ़ते जाएंगे, इसका कोई अंत नहीं होता है ये, ठीक है। ये असीमित होता है, गुणज जो होता है ना असीमित होता है। हम लोग इससे थोड़ा देर पहले देखें गुणनखंड में सीमित संख्या होता है, लेकिन गुणज में जो है ना असीमित संख्या होता है, मतलब आप बढ़ते जाइएगा बढ़ते जाइएगा, कभी खत्म नहीं होने वाला है। उसी तरह यहाँ पर तीन के गुणज अगर हम लोग लिखें तो क्या होगा, तो तीन का पड़ा आपको पढ़ देना है, तीन का तीन, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, तीन चौके बारह, तीन पाँचे पंद्रह, तीन छक अठारह, तीन सात इक्कीस, इस तरीके से पढ़ते रहिएगा, आगे बढ़ते रहिएगा, ठीक है ना। अगर आगे देखें चार के गुणज, तो चार का पहाड़ा आपको पढ़ देना है, चार का चार, चार दुनिया चार तिया बारह, चार चौक सोलह, चार पंचे बीस, चार छक चौबीस, इस तरीके से आगे बढ़ते जाइएगा, ठीक है ना। पाँच का गुणज अगर लिखें तो क्या होगा, पाँच होगा, दस होगा, पंद्रह होगा, बीस होगा, पच्चीस होगा, तीस होगा, और इस तरीके से बहुत सारा संख्या होगा आगे भी। छः का गुणज अगर लिखें तो क्या होगा, तो छः का पहाड़ा पढ़ देना है, छः का छः, छः दूनी बारह, छः तीन अठारह, छः चौक चौबीस, छः पंचे तीस, इस तरीके से और भी संख्या होगा। सात का पहाड़ा पढ़ दीजिए, सात का गुणज हो जाएगा। सात का सात, सात दूनी चौदह, सात तिया इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पच्चीस पैंतीस, और भी बहुत सारा संख्या आपका होगा। तो यहाँ पर हम लोग कुछ पॉइंट्स देख लेते हैं। देखिए, प्रत्येक संख्या स्वयं का गुणज है। इसका मतलब है, देखिए जितना भी हम लोग यहाँ पर गुणज देखें ना एग्जाम्पल में, उदाहरण में, तो क्या देख रहे हैं कि प्रत्येक संख्या जो है ना, प्रत्येक संख्या जो है ना स्वयं का गुणज है। मतलब दो के गुणज देखिए दो भी है, तीन के गुणज देखिए तीन भी है, चार के गुणज चार भी है, पाँच के गुणज पाँच, छः के गुणज छः, सात के गुणज सात, मतलब खुद का ये क्या है तो गुणज है। तो ये मैंने यहाँ पर पहला पॉइंट में इसको लिख दिया है। दूसरा पॉइंट में देखिए, किसी संख्या का गुणज उस संख्या के बराबर या उससे बड़ा होता है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स क्या कह रहा है, कह रहा है कि किसी भी संख्या का गुणज जो होता है ना उस संख्या के बराबर या फिर उससे बड़ा होता है, कम नहीं होता है। जैसे पाँच का यहाँ पर अगर हम लोग गुणज निकालें तो क्या आया, देखिए पाँच के बराबर आया या फिर इससे बड़ा आया, लेकिन पाँच से छोटा नहीं आया। तीन का गुणज अगर निकालने गए तो क्या आया, तीन से स्टार्ट हुआ, मतलब तीन के बराबर वाला हुआ, तीन से बड़ा हुआ लेकिन तीन से छोटा वाला नहीं मिला। तो बस यही मैंने दूसरा पॉइंट में लिखा है, किसी संख्या का गुणज उस संख्या के बराबर या उससे बड़ा होता है, छोटा कभी नहीं होगा। तीसरा पॉइंट में देख लीजिए, किसी संख्या के गुणजों की गिनती मतलब संख्या असंख्य होती है। मैंने जैसे भी बताया कि यहाँ पर जो है ना सात के अगर गुणज ले तो क्या होगा, सात चौदह इक्कीस अट्ठाईस पैंतीस और भी बहुत सारा होता है, असीमित, असंख्य मतलब बहुत सारा संख्या आगे और भी होगा जिसको हम लोग गिन नहीं सकते हैं। तो इस तरीके से ये तीसरा पॉइंट हो गया। अगला देखिए यहाँ पर मैंने नोट में लिख दिया है, इसको भी जान लीजिए। नोट एक में देख लीजिए, किसी संख्या का पहाड़ा उस संख्या का गुणज होता है। तो देखिए मैंने अभी क्या बताया आपको कि किसी भी संख्या का पहाड़ा ही क्या कहलाता है, उस संख्या का गुणज कहलाता है। तो देखिए कितना आसान है, किसी संख्या का पहाड़ा ही क्या कहलाता है, उस संख्या का गुणज कहलाता है। तो बस आपको पहाड़ा लिख देना है जिस संख्या का गुणज निकालने कहे। आगे देखिए दो नंबर का नोट में गुणज को अपवर्त्य भी कहा जाता है, ठीक है ना, तो आपको इसे भी याद रखना है। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से जो है ना आज हम लोग क्लास सिक्स का गुणज और गुणनखंड के बारे में सीखे। फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का भी नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं इससे आगे वाला वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले उस वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो फ्रेंड्स मिलते हैं आप अगला वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you for watching my video.